हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने चैनल Home's Kitchen में। फ्रेंड्स, मैं गई थी अपने भाई की शादी में और वहाँ पर सारे गेस्ट आए हुए थे। ये recipe मैंने तभी बनाई थी, काफ़ी टाइम पहले मैंने इसको बनाया था। इसकी शॉर्ट वीडियो मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। शादी में सारे गेस्ट आए हुए थे, ज़्यादा मात्रा में सब्जी बनानी थी, डिनर का टाइम था, तो सब्जी बनाने का काम मुझे और मेरी भाभी को मिला था। तो मैंने सोचा क्यों ना हम इस recipe को मिट्टी के चूल्हे पर बनाई। तो मैंने काफ़ी इंजॉय किया फ्रेंड्स, काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा इसको बनाना। सोचा आप सबके साथ भी इसको शेयर करूँ। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, जिससे मेरी हर आने वाली वीडियो को देखने में आपको आसानी रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe बनाना। तो फ्रेंड्स, हमने उस दिन chhole बनाए थे। मैंने डेढ़ किलो chhole लिए, उनको अच्छे से उबाल लिया और यहाँ पर मैंने पहले ही सारे मसाले तैयार कर लिए थे। तो chhole बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक बड़ा सा पतीला ले लिया था, क्योंकि कुकर में इतनी सारी सब्जी नहीं बन सकती थी। पतीले में डाला हमने सबसे पहले सरसों का ऑयल। आप रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। ऑयल गर्म हो जाने के बाद इसमें दो से तीन तेज पत्ते डाले। उसके बाद दो चम्मच डाला जीरा। जीरे को अच्छे से क्रैकल होने दिया। जीरा क्रैकल होने के बाद डाले प्याज। हमने पाँच से छः प्याज को मिक्सी में ग्राइंड करके लिया है। अब प्याज को हमने अच्छे से पका लेना है, लगातार चलाते हुए इनका सारा कच्चापन निकाल लेंगे। प्याज पक जाने के बाद डाली टमाटो प्यूरी। हमने पाँच से छः टमाटर को पीस कर लिया है और साथ में ही हमने इसमें लहसुन अदरक को भी पीस लिया था। टमाटर को भी लगातार चलाते हुए पका लिया। जब टमाटर पक गए तो हमने इसमें सारे बेसिक मसाले डाले, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक, आमचूर पाउडर। तो मसाले मैंने सारे अपनी भाभी के इंस्ट्रक्शन से डाले थे, क्योंकि मैंने काफ़ी टाइम से इतनी मात्रा में सब्जी नहीं बनाई थी। तो फ्रेंड्स, मैंने तो काफ़ी इंजॉय किया इस recipe को चूल्हे पर बनाकर। आपको चूल्हे पर खाना बनाना कैसा लगता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो सारे मसाले मैंने डाल लेने के बाद अच्छे से उनको मिक्स कर दिया और एक मिनट तक पका लेने के बाद उसमें डाले आलू। यहाँ पर हमने पाँच से छः आलू को बॉयल करके उनको मैश कर लिया। आलू डालने से chhole की जो ग्रेवी है वो काफ़ी गाढ़ी बनती है, एकदम से घुल मिल जाते हैं chhole और ग्रेवी। आलू डालने के बाद पाँच से छः कप पानी डाला, मिक्स किया और उबाल आने के लिए रख दिया। तो chhole हमने पहले ही उबाल कर तैयार कर लिए थे। chhole में से मैंने दो कप chhole को इस तरह से कूट कर लिया ताकि ग्रेवी गाढ़ी बने। आप मिक्सी में पीस कर भी इनको ले सकते हैं, लेकिन अगर आपने इनको कूट कर लेना है तो बॉयल होने के बाद इनको कूटना भी इजी रहता है। तो ये देखिए बिल्कुल बारीक कर लिया है मैंने इनको। अब इनको डाल देंगे पतीले में। इधर सब्जी को उबलते हुए भी पूरा सात से आठ मिनट हो चुका है।
तो मैंने यहाँ पर जो पीसे हुए chhole थे वो डाल दिए हैं, साथ में ही हम साबुत chhole भी डाल देते हैं। chhole डालकर एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे सभी चीज़ों को और देखेंगे इसमें कितना पानी डालने की ज़रूरत है। तो फ्रेंड्स, जो हमने पहले पानी इसमें डाला था वो काफ़ी ड्राई हो चुका था, इसलिए पाँच से छः कप पानी हमने और इसमें डाला, अच्छे से मिक्स किया और 30 से 35 मिनट तक हमने इसको और पकाया मीडियम फ्लेम पर। पकाने के बाद सबसे लास्ट में ऐड किया धनिया पत्ती। तो बस सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो गई थी फ्रेंड्स, सबको बहुत ज़्यादा पसंद आई और मैंने बेहद ही एंजॉय किया इसको चूल्हे पर बनाकर। आपको आज की recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे एक और ऐसी ही इंटरेस्टिंग recipe के साथ, तब तक टेक केयर, बाय बाय।